अब हम बुलडोजर चला के किसी की जान मान की हानि या एक लंबे समय तक वो नहीं कर सकते। हम नौ सेकंड लगाएंगे और भ्रष्टाचार को ऊपर आसमान में से जमीन के अंदर मलबे के रूप में बदल देंगे। इस पे अभी डिबेटें शुरू होंगी, इसमें अभी केजरीवाल, लालू, कालू, भालू, ये तमाम जो महागठबंधन है जो भाजपा के खिलाफ जा रहा है, देश के खिलाफ जा रहा है, ये सब लोग इकट्ठा होंगे और इकट्ठा होके अभी ये मनन करेंगे रातों में। आज रात इन्हें नींद नहीं आएंगी कि ये RDX वाला नया अपडेट बाबा कहाँ से लिया है। जो अखिलेश यादव कहते थे कि इनको लैपटॉप चलाना नहीं आता, अरे लैपटॉप चलाना तो छोड़ दू-, छोड़ दीजिए अखिलेश जी, ये आपके लैपटॉप में वर्जन भी अपडेट करने वाले बाबा हैं। ये आपका लैपटॉप आपके जीवन के वर्जन भी चेंज कर देंगे, ये वो बाबा है।
इस बिल्डिंग को बनाने में जितने भी अधिकारी संलिप्त थे, आप देखते जाइए, उनके घर पर बुलडोजर चलेगा, उनकी नौकरी पर बुलडोजर चलेगा, उनके जितनी भी संपत्ति कमाई गई है इन का, काले कारनामों से, उस पर भी डायनामाइट संपत्तियों पर भी लगे। योगी जी की सरकार है, चाहे कोई कितना भी करीबी हो, चाहे कोई कितना भी कितना भी कद बड़ा हो, छोड़ेगी नहीं। सिर्फ उसका यही असर होगा, या तो ख़त्म होगा और या प्रदेश से बाहर जाएगा और या कोई ज़्यादा गुंडागर्दी करेगा तो राम नाम सत्य।
नमस्कार, मैं हूं केशव मालान। महज चार धमाके, नौ सेकंड और बत्तीस मंजिला इमारत जमींदोज हो गई। यह ऐसा ही वजह कि एक, क्योंकि भ्रष्टाचार की जो नींव थी वो इतनी कमज़ोर थी कि जिसे गिराना मजबूरी हो गया। सुप्रीम कोर्ट के भले ही आदेश पर एक गिराई गई हो, लेकिन योगी सरकार उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश की राह पर बनाने का जो एक सिलसिला शुरू हुआ था, शायद आज दिखाई दे रहा है। आज बात करेंगे खास इसी मुद्दे पर, हमारे साथ काफ़ी लोग मौजूद हैं और जानेंगे कि इससे पहले जिन सरकारों ने उससे इमारत को बनाने में अपना योगदान दिया, आज उसी इमारत को योगी सरकार में गिराया गया। सर, बहुत बहुत स्वागत है सर, क्या नाम है आपका?
धर्मवीर सिंह लोधी।
जी, सबसे बड़ा सवाल कि आज बत्तीस मंजिला इमारत जमींदोज कर दी गई, भ्रष्टाचार की नींव पर खड़ी की गई थी।
देखिए, ये योगी सरकार है और कथनी और करनी में योगी सरकार ने कभी भी भेदभाव नहीं किया।
जी,
योगी सरकार जो कहती है वही करती है। ये पहले की जो सरकारें रहीं, या सपा हो या बसपा हो, उनकी मिली भगत, मैं तो ये कहूँगा कि दोनों का मिश्रण, क्योंकि ये बसपा सरकार में ये बिल्डिंग बनना शुरू हुई थी और सपा सरकार में इसको फाइनल टच सजा के धजा के एकदम बढ़िया तरीके से इसको खड़ा कर दिया। और योगी सरकार ने, जिसकी नींव इतनी कमज़ोर थी, और मुझे नहीं लगता कि हिंदुस्तान के अंदर इतनी बड़ी बिल्डिंग को पहले कभी ध्वस्त किया गया है, और मात्र तेरह सेकंड में इसको ध्वस्त कर, कर दिया और बिल्कुल भी देर नहीं लगाई। ऐसी एक अराजकता फैलाने वाली सरकार की जो एक निशानी बन गई थी बिल्डिंग उसको। तो मैं यही कहूँगा कि आप देखते आ रहे हैं जब से योगी सरकार आई है, हमारा पहले का कार्यकाल रहा हो या ये रहा हो, गुंडे माफिया अपने गले में तख्ती लटका कर आते हैं कि हमें अरेस्ट कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि हाईवे पर चलते समय हमारी किस कोई पुलिस की गाड़ी पलट जाए और उनका काम तमाम हो जाए। तो ये तो अभी एक शुरुआत है, आगे आगे देखते जाइए कि जितने भी इस इस तरीके के मामले आएंगे और योगी सरकार बिल्कुल भी देर नहीं लगाएगी उनको ध्वस्त करने में।
नहीं, सवाल ये खड़ा होता है कि अब तक बुलडोजर बाबा की पहचान से जाने जाने वाले योगी बाबा, देखिए अब ये अपडेट कहीं ना कहीं वर्जन अपडेट हुआ है कि बुलडोजर से आगे अब एक विस्फोटक पे पहुंचा है।
ये बिल्कुल इसमें मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी सॉफ्टवेयर आता है या कोई भी चीज़ आती है तो वो अपडेट होती है। अभी बुलडोजर बाबा थे, अभी देखिए अभी तो आगे पता नहीं कितना अपडेट होगा, अभी कितना अपडेट होगा। अभी मात्र तेरह सेकंड लगाए हैं हिंदुस्तान की सबसे बड़ी बिल्डिंग बनाने में। जिस इस बिल्डिंग को बनाने में जितने भी अधिकारी संलिप्त थे, आप देखते जाइए, उनके घर पर बुलडोजर चलेगा, उनकी नौकरी पर बुलडोजर चलेगा, उनके जितनी भी संपत्ति कमाई गई है इन का, काले कारनामों से, उस पर भी डायनामाइट, यानी अब तो अपडेट हो गया ना बुलडोजर से आगे, तो डायनामाइट कहीं ना कहीं आप आगे देखते जाइए, अभी उनके उन पर संपत्तियों पर भी लगेगा।
देखिए यूपी इलेक्शन में अखिलेश ने कहा था कि योगी बाबा क्या अपडेट करेंगे क्या जाने, क्योंकि उनको खुद लैपटॉप चलाना तो आता नहीं, ना ही स्मार्टफोन चलाना आता है, तो अब चलाना क्या आता है, बुलडोजर या इससे भी ऊपर की बात?
ये तो मैं ये कहूँगा अखिलेश बाबू से कि फेसबुक छोड़ दें थोड़ा सा कुछ दिन के लिए, उन्हें थोड़ा क्षेत्र की तो छोड़ो, क्षेत्र ग्राउंड पे क्या जाएंगे, वो थोड़ा टीवी खोल लें कि बुलडोजर बाबा क्या क्या चला रहे हैं। हमें समझाने की ज़रूरत नहीं है कि वो लैपटॉप चला रहे हैं या मोबाइल चला रहे हैं, उनको सब आता है। मुख्तार अंसारी से पूछ लो कि लैपटॉप कैसे चलता है, आजम खान से पूछ लो कि बुलडोजर कैसे चलता है। आने वाले समय में इनके जो गुंडे पाल रखे थे वो सब इनको बता देंगे कि बाबा को सारी चीज़ें आती है। भैया इनके बारे में तो दो शब्द कहो तो घर के अंदर कहो। एक मुझे बात याद आ रही है कि संसद में आजम खान से किसी ने पूछा था कोई ए, मीडिया में कि आप बाबा के ऊपर क्या कहेंगे, उन्होंने ये कर दिया। बोले भैया यहाँ तो अपनी बचानी मुश्किल है, मैं बाबा के लिए क्या कहूँगा। तो अखिलेश जी को भी ये देख लेना चाहिए कि फेसबुक पर बैठकर चलो हमें भी थोड़ा सा आ, उनसे अपडेट मिलता रहता है, क्योंकि अब उनके पास फेसबुक पर लिखने के अलावा तो कोई काम बचा नहीं, तो मैं भी पढ़ता रहता हूँ कि हाँ भैया प्रदेश में क्या चल रहा है। तो बाबा अपडेट होके डायनामाइट की तरफ जा, जा रहे हैं।
देखिए सवाल एक और यहाँ ये, ये खड़ा होता है कि आज जिस हिसाब से लोगों ने खुशी मनाई, ऐसा पहली बार हुआ कि जब एक बिल्डिंग गिराई जा रही है और आम जनता ताली बजा करके खुशी मना रही है। क्या समय आ गया है कि जो भ्रष्टाचारी होगा उसका हश्र यही होगा?
बिल्कुल, इसमें दो राय नहीं हो सकती। बाबा योगी जी की सरकार है, चाहे कोई कितना भी करीबी हो, चाहे कोई कितना भी कितना भी कद बड़ा हो, छोड़ेगी नहीं। सिर्फ उसका यही असर होगा, या तो ख़त्म होगा और या प्रदेश से बाहर जाएगा और या कोई ज़्यादा गुंडागर्दी करेगा तो राम नाम सत्य।
क्या नाम है सर आपका?
सौरभ चौधरी।
क्या कहना चाहेंगे कि सबसे बड़ी इमारत जो कि भ्रष्टाचार की कच्ची और कमजोर नींव पर जो खड़ी की गई थी, जिसमें सपने दिखाए गए थे, सपनों का घर, लेकिन मौत का कुआं सौंपने का काम बिल्डरों ने किया था।
निश्चित रूप से मैं तो आज ये कहूँगा कि जिस तरीके से पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं पूरे भारत के अंदर एक RDX पुलवामा में भी अटैक किया था उस RDX ने, और उस RDX से पूरे देश में रोष था, पूरे देश में वो रोष था कि उन आतंकवादियों को आ, हमारी सेना के हत्थे दे दिया जाए और उन्हें कुचल दिया जाए। और आज एक RDX फटा है, उसने पूरे देश को खुशी दी है और पूरे विश्व को एक संदेश देने का काम किया है कि इसी भारत में, इसी भारत में बहुत पहले एक संत ने जन्म लिया, वो थे स्वामी विवेकानंद, और उन्होंने पूरे विश्व के अंदर भारत की एक नया कीर्तिमान और नई पहचान बनाने का काम किया, विश्व गुरु के रूप में स्थापित करने का काम किया। और एक संत हैं जो उत्तर प्रदेश के मुखिया बनाए यहाँ की जनता ने, और वह भी पूरे विश्व को एक संदेश दे रहे हैं कि RDX का प्रयोग केवल सैनिकों को मारने के लिए, शहादत के लिए या निर्दोष जनता को मारने के लिए आतंकवादियों का हथियार नहीं हो सकता। भ्रष्टाचार को खत्म करने का हथियार भी हथियार भी RDX हो सकता है। वो आज इस noida में ऐसे जो twintower थे जो गलत रूप से बसपा और सपा के काल में पने पनप के बड़े हुए और कितने बिल्डरों को उसका लाभ हुआ और गरीब व्यक्ति की कमजोरी का कारण वो बने, उनको आज सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, जो भारत की न्याय व्यवस्था है जिस पर हम सब लोगों को विश्वास है, उसका सहारा लेकर सही व्यवस्था के नाते विधि को मानते हुए उन्हें ध्वस्त करने का काम किया है। ये सिर्फ और सिर्फ पूरे विश्व के अंदर यदि कोई कर सकता है तो वो उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ कर सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर सकती है। यह एक उम्मीद यहाँ के युवाओं को, यहाँ के सैनिकों को, यहाँ की फोर्सेस को, यहाँ के एम्प्लॉयज को, यानी कि व्यापारियों को, हर वर्ग को जो है कि भाई योगी जी क्या नया करेंगे, जो एक आ, सोचने पर मजबूर करते थे विपक्ष के लोग, चाहे वो अखिलेश यादव हों, चाहे वो मायावती जी हों, और चाहे महागठबंधन के जो बांग, बंग, बंगाल में या अन्य अन्य जगह पर जो सनातन विरोधी हैं, उन्हें एक मैं कहता हूं ये बहुत बड़ा संकेत योगी जी ने दे दिया है कि आने वाला समय उनका नहीं, आने वाला समय एक राष्ट्रवादियों का है, देश की हिफाजत करने वालों का है, देश को भ्रष्टाचार मुक्त करने वालों का है। यह संदेश योगी जी ने देने का काम किया।
शायद ये संदेश साफ जाएगा उन भ्रष्टाचारियों को जो एक गलत तरीके से बड़ी-बड़ी गगनचुंबी इमारतें बना करके कहीं ना कहीं धूल में, मतलब आंखों में धूल झोंकने का काम करते थे और जनता के साथ में धोखा करते थे।
ऐसे जो बिल्डर माफिया के रूप में देश में स्थापित हो रहे थे, गरीब लोगों को गरीबी की ओर भेज रहे थे और खुद अमीर लोग होकर अमीरी की तरफ जा रहे थे, उनको ध्यान रहेगा कि वो एक एक नियम, एक एक कानून और देश हित में सारे कामों को अपनी जो कार्य प्रणाली है उसको स्थापित करने का काम करेंगे। मुझे आज वो नौ सेकंड में पूरी धराशायी हुई, बारह सेकंड का समय उस बिल्डिंग को गिराने का दिया गया था और उसके बाद जब वो धराशायी की गई तो मैं समझता हूँ महज नौ मिनट नौ सेकंड लगी और उससे भी कम, और सब देखते रह गए, सब तालियां बजा रहे थे। अब ये कहेंगे कि ये लोग तो एक अलग परंपरा ला रहे हैं, इस पे अभी डिबेटें शुरू होंगी, इसमें अभी केजरीवाल, लालू, कालू, भालू, ये तमाम जो महागठबंधन है जो भाजपा के खिलाफ जा रहा है, देश के खिलाफ जा रहा है, ये सब लोग इकट्ठा होंगे और इकट्ठा होके अभी ये मनन करेंगे रातों में, आज रात इन्हें नींद नहीं आएंगी कि ये RDX वाला नया अपडेट बाबा कहाँ से लिया है और ये उत्तर प्रदेश में ही नया वर्जन क्यों लॉन्च होता है। इसके बाद में मैं समझता हूँ जो बुलडोजर के नाम से बाबा प्रसिद्ध हुए, तो चाहे मध्य प्रदेश की बात रही हो, चाहे उत्तराखंड की बात रही हो, चाहे देश के अन्य राज्यों में कई अच्छी सरकारों ने इसको आत्मसात किया।
विदेशों में भी, विदेशों में
विदेशों में भी बुलडोजर के कहाँ से आया बुलडोजर के एक भारत के जो सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, उसके मुखिया ने लॉन्च किया है बुलडोजर वर्जन, और अब आरडीएस वर्जन लॉन्च हो गया है। एंड्रॉइड का जमाना है, एंड्रॉइड से भी ऊपर हमारे बाबा जा रहे हैं। जो अखिलेश यादव कहते थे कि इनको लैपटॉप चलाना नहीं आता, अरे लैपटॉप चलाना तो छोड़ दू छोड़ दीजिए अखिलेश जी, ये आपके लैपटॉप में वर्जन भी अपडेट करने वाले बाबा हैं, ये आपका लैपटॉप आपके जीवन के वर्जन भी चेंज कर देंगे, ये वो बाबा है।
इलाज क्या है? क्या यही इलाज है? अब मान लिया जाए कि बुलडोजर बाबा से आगे अब RDX बाबा आ गए हैं, अब भ्रष्टाचारियों को भागना होगा।
कानून का पालन ना करने वाले ऐसे तमाम जो भ्रष्टाचार अन्य अन्य माध्यमों से, अन्य अन्य मदों से करने का काम करते हैं, उनको यदि कोई जवाब देने का काम कर रहा है, और कहते हैं ना भ्रष्टाचार खत्म नहीं होगा, ऐसी भी लाइनें हमने सुनने को मिली है पिछली सरकारों में, लेकिन भ्रष्टाचार कैसे खत्म होगा इसका एक नजरिया आज हमें noida में देखने को मिला। जो ट्विन टावर, इनकी तैयारी कई महीने चली, RDX उसमें लगाया गया, और ये समझो इसका एक संदेश पूरे विश्व को ये भी गया है कि जो विश्व के नासा और बड़े-बड़े वैज्ञानिक वाले जो एक प्लेटफॉर्म है उनको कि भारत में ऐसा भी हो सकता है कि एक बिल्डिंग को किसी को कोई नुकसान बिना पहुंचाए उसे जमींदोज किया जा सकता है। ये एक भारत के वैज्ञानिकों के लिए भी बड़े गर्व की बात है। ये वैज्ञानिक भारत की टेक्नोलॉजी के लिए एक बड़े गर्व का विषय है। ये भारत की टेक्नोलॉजी इतने बड़े स्तर पर जा रही है कि अब हम बहुत ज़्यादा बर्बादी नहीं करेंगे। अब हम बुलडोजर चला के किसी की जान मान की हानि या एक लंबे समय तक वो नहीं कर सकते। हम नौ सेकंड लगाएंगे और भ्रष्टाचार को ऊपर आसमान में से जमीन के अंदर मलबे के रूप में बदल देंगे।
लेकिन एक आखिरी सवाल मैं करूंगा कि कहीं ना कहीं सवाल ये भी खड़ा होता है कि जिन लोगों की सह से इतनी बड़ी गगनचुंबी इमारत बनाई गई, क्या समय आ गया है कि उनके खिलाफ में और उनसे एक जिस हिसाब से दंगाइयों से जो रिकवर किया गया था पैसा, वह पैसा उनसे रिकवर किया जाए?
वो रिकवर वाली प्रक्रिया भी बंद नहीं हुई है उत्तर प्रदेश के अंदर, वो जारी है। और मैं समझता हूं कि कुछ चीजें गोपनीय होती हैं या कुछ चीजें विचारणीय होती हैं। वो सत्ता चला रहे हैं, योगी आदित्यनाथ जी बैठे हैं, हम सब लोगों का एक विश्वास और भरोसा है कि जो हमारे मन में काल्पनिक सवाल आएंगे, चाहे भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए आए, चाहे वो जिन सरकारों में ऐसी क्रियाकलाप उत्पन्न हुए, इतने बड़े-बड़े भ्रष्टाचार के पुलंदे आज जमींदोज किए गए, कि उनको खत्म करने के लिए और उनको रिकवर करने के लिए कि ऐसा कोई बिल्डर तो करेगा ही नहीं, अब सरकार भी कोई ऐसी ना करे कभी कहीं की भी, उसके लिए भी प्लान अवश्य मुख्यमंत्री योगी जी के मन में और हमारे न्यायालयों के मन में भी चल रहा होगा। और निश्चित रूप से बहुत जल्द हम सब लोगों के सामने वह प्रक्रियाएं, वो व्यवस्थाएं सामने उजागर होंगी। क्योंकि जब ये टावरों की बात चली थी तो किसी ने नहीं समझा था कि जिस समय 2014 में लोग गए थे इसके खिलाफ कि भाई ये गलत है, ये एक भ्रष्टाचार का प्रतिबिंब है, उसको लेके जब गए तो किसी ने नहीं सोचा था कि इसको कभी RDX लगा के गिराया भी जाएगा और उस मलबे को जो ढोया जाएगा और वहां से जो अन्य व्यक्तियों को जो नुकसान होगा उसकी जो लोगों की भरपाई करेगा नुकसान की, वो भी वही करेगा जिसने ये तैयार किए हैं। ये किसी ने नहीं सोचा था, लेकिन आज सबके सामने है, उसकी भरपाई भी हो रही है, वो जमींदोज भी हो गया और एक नया कीर्तिमान कि कैसे भ्रष्टाचार को खत्म किया जा सकता है, कैसे ऐसे गलत लोगों को नसीहत दी जा सकती है, वो तय कर दिया।
कह सकते हैं योगी है तो यकीन है।
योगी है तो राम राज्य है और देश है, और देश विश्व गुरु की ओर बढ़ रहा है। क्योंकि योगी, मैं समझता हूं कि वो कभी स्वार्थ के लिए नहीं जिएगा, वो जिएगा तो अपने राष्ट्र के लिए जिएगा, वो अपने सनातन के लिए जिएगा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम लतेश लोधी।
आज देखा और उस बिल्डिंग को गिरते हुए ट्विन टावर को कैसा लगा?
देखिए, उसको ट्विन टावर को गिरते हुए देखा, वहाँ बहुत इतनी जनता थी कि बहुत इतना हर्षोल्लास से सभी लोग ये मना रहे थे कि बहुत अच्छा हुआ। जो भ्रष्टाचार की नींव जिन लोगों ने रखी, ऐसा किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ है। तो इस, इसको होने से सारे जो भी भ्रष्टाचारी हैं, जो भी बिल्डर हैं, उनके लिए ये सबक है कि जो भी अवैध रूप से इस चीज़ का निर्माण करेंगे तो वो उनके लिए सबक है कि वो सोच समझ के किसी चीज़ का निर्माण करेंगे। बहुत ही।
क्या नाम है आपका?
धर्मेंद्र लोधी।
क्या लगता है आपको इसे देख करके कि आज जो लोग खुशी मना रहे थे एक बहुमंजिला इमारत के गिरने पर, क्या सबक जाएगा?
इससे सबक ये जाएगा कि कोई भी जो बिल्डर हैं जिनके पास अथाह संपत्ति है, उनके पास बहुत सारे साधन हैं, उन साधनों का दुरुपयोग जैसे कर रहे थे, जिससे वो कुछ भी कर सकते हैं। अब वो आगे को उनको सबक मिलेगा और वो इस तरह की कोई भी कार्य करने से पहले सोचेंगे दस बार के अगर हमने ऐसा किया तो उ, उ, उसके साथ भी यही योगी बाबा का RDX चलेगा।
चलेगा। तो देखिए ये अपडेट वर्जन है, जैसा कि आज लोगों ने कहा था कि जिस हिसाब से बुलडोजर 1.0 था तो ये RDX बाबा का जो अपडेट वर्जन है 5.0 है। कोई भी भ्रष्टाचार के कमज़ोर नींव पर अगर ऊंची इमारत खड़ी करेगा, पल भर में ऐसे ही ध्वस्त किया जाएगा। धन्यवाद।